गरीब परी का नया साल परी लोग के पास बसे पहाड़ों के बीच एक छोट इसे गाउं में खुशी परी अपनी मा के साथ रहती थी उसने अपने घर के बार कप्रों की एक छोट इसी दुकान लगा रखी थी क्योंकि फैदोनों बहुत ही गरीब थी और खुशी परी ने दुकान के लिए भी पैसे उधार लिये थे जो कि उसे सिर्फ एक ही महिने में लोटाने थे और नए साल में बस दो महिने ही बाकी थे कुछ दिनों तक तो खुशी परी के दुकान ठीक से चल लही थी पर धीरे धीरे उसकी दुकान पर ग्राहकाना बंद हो जाते हैं मा यह सब क्या हो रहा है अब तक तो सब ठीक चल आता फिरब अचानक सारे ग्राहकाना बंद क्यों हो गए मुझे पता है क्योंकि नया साल आने वाला है इसलिए बड़ी दुकानों के लोग डिसकाउंट वगएरा सब देते हैं तो इसलिए सारे ग्राहक वही चाते हैं हम गरीबों के साथ ही ऐसा क्यों होता है हमारे पास सिर्फ 15 दिनी बचे हैं करज़ा वापिस करने के लिए जो हमने उदा लिया था अब हम कैसे चुकाएंगे और दुकान में भी इतना सामान नहीं है कि उसे बेच कर हम सारे पैसे वापिस कर सकें तू चिंता मत कर मेरे पास कुछ गहने हैं हम उन्हें ही बेच देते हैं कम से कम वो बूरे बक्त में तो काम आएंगे मैंने उन्हें कई सालों से समाल कर रखा है और उन्हें बेच कर सारे पैसे वापिस दे सकते हैं नहीं मा मैं आपको ऐसे नहीं करने दूगी आपने उन्हें कितने सालों से समाल कर रखा है अब आप ऐसे उन्हें नहीं बेच सकती आप चिंता मत कीजिए मैं आज कुछ न कुछ सोचती हूँ वैसे भी अब ही हमारे पास 15 दिन है मैंने मा से कहतो दिया है पर पैसे कहां से हमने इतना कर्जा आखे लिया ही क्यों शे सारी बाते उस बेस्ट फ्रेंड ज्रिया सुन रही थी वह खुशी परी के पास आती है तो ये बात है इसलिए तुम इतने दिनों से उदास लग रही थी और मुझे भी नहीं बताया पर तुम्हारी परेशानी का हल मेरी पास है अच तो आज क्या हुआ तुम्हें लेने ही पड़ेंगे पर मैंने कहा ना और तुम और तुम्हारी मा मेरी घर पर आ जाना मैं तुम दोनों को कुछ काम दिलवा दूंगी और सेल्दी जितनी तुम चाहो फिर सब ठीक हो जाएगा तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद और शेलो ये एक ड्रेस है जो कई सालों से मेरे पास रखी हुई है मैंने इसे एक बार भी नहीं पहना तो तुम इसे नए साल पर पहन सकती हो मैं जल्दी तुमारे पैसे वापिस कर दूंगी तुम उसकी जिंता मत करो खुशी पर ही वे ड्रेस लेकर अपनी घर आ जाती है और उस ड्रेस को पहन कर ट्राइ करती है ये तो बहुत ही अच्छी है पर काश मेरे पास पैसे होते जिससे मैं और कुछ भी ले पाती उसके इतना कहते ही उसके सामने ठीर सारे पैसे रखे हुए थे और ये शी कैसी हुआ कुछ और मांग कर ट्राइ करती हूँ फिर वे जितनी भी चीज़े मांगती फिर सब चीज़े उसके सामने थी फिर उसे समझ आ चुका था कि फे ट्रेस कोई साधारा ट्रेस नहीं बलकि एक चादोई ट्रेस थी खुशी पर ये बहुत ही ज्यादा खुश होती है क्योंकि आज के बाद उसे जो भी चाहिए फ़े उस ट्रेस से मांग सकती है और अब उसकी गरीबी के दिन भी खतम हो चुके थे सो फ्रेंड्स अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो फीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हामें कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कहानी कैसी लगी गरीब परी के दिफाली और चादुई ड्रेस एक बहुत ही खुपसूरत परी लोग था जहां बहुत सी परियां रहती थी उन परियों में कुछ गरीद थी तो कुछ अमेर जो गरीब परियां थी उन्हीं में एक परी थी जिसका नम सितारा परी था फेह अपनी बीमार मा के साथ रहती थी उसके मा हमेशा बीमार रहती थी और वे खेतों पर जाकर काम किया करती थी उससे उसे जितने भी पैसे मिलते फेह उन पैसुसे अपनी मा का इलाज कराती थी इसी तरह से समय गुजर रहा था और फिर धीरे धीरे दिवाली में अज़्दीक आ जाती है सभी परिया बहुत ही खुश थी पर सितारा परी की जिन्दगी में कोई खुशी नहीं थी क्योंकि पैसे नहोने की वज़े से उसने कभी भी दिवाली नहीं मनाई थी फै हमेशा दोसरों को ही दिवाली मनाते हुए देखा करती थी उसकी एक दोस्त थी जिसका नाम था जोया परी सितारा परी इस पर दिवाली में बहुत ज्यारा मजा आने वाला है क्योंकि इस पर माने मुझे पिछली पर से भी डबल पैसे दिये हैं और हाँ मैं उन पैसों में से कुछ तुमें दे दूँगी जिससे तुम भी दिवाली मना सकती नहीं मैं पैसे नहीं ले सकती क्योंकि तुम तो जानती हो न कि मैं किसी से भी पैसे उदान नहीं लेती हूँ और इसी वज़े से मैंने आज तक दिवाली नहीं मनाई और जब हमारा समेश चाह जाएगा तो सब ठीक हो जाएगा अच्छ ठीक है पर तुम जा कहां रही हो हो मेरी मां की तब्यवयत कुछ लिए मैं खेट पर जा रहाई हूँ बहुत ही ज़्यादा काम है मालिक ने कहा है कि अगर मैं सारा काम खत्म कर लेती हूँ तो वो मुझे ज्यादा पैसे देंगे और उन पैसों से मैं अपनी मा का इलाज करा पाऊंगी मैं भी चलो तुमारे साथ तुमारी कुछ मददी हो जाएगी नहीं मैं कर लूँगी तुमें भी तो काम होगा सितारा परि खेद पर आजाती है यहाँ तो आगई पर अभी यहां कुछ ज्यादा एक गर्मी है थोड़ा पेड़ के पास आराम कर लेती हूँ फिर काम करूंगी सितारा पर इफ वहीं एक बेड़ के पास बैड़ चाती है पर तब भी उसकी आख लग चाती है कुछ देर पाद जब वे नेंज से जाकती है तो देखती है कि उसके सामने एक बहुती बड़ा घड़ा रखा हुआ था इतना बड़ा घड़ा जहां कैसे हो सकता है कौन रख सकता है इसे जहां इसके अंदर देखती हूँ जब वे उसके अंदर देखती है तो उसके अंदर एक बहुती अच्छी ड्रेस रखी हुई थी आरे इसके अंदर तो सिर्फ ये ड्रेस है पर घड़े के अंदर ड्रेस कौन रखता है कुछ समझी नहीं आ रहा तब भी अचानक फैघड़ा बोलने लगता है यह एक चादूई ट्रेस है और यह मैं तुम्हें दे रहा हूँ मैं हमेशा से इस खेट में ही रहता हूँ और सभी गरीबों की मदद करता हूँ तुम इस गेट में कितनी मेहनत से काम करती हो यह समुझे पता है और अब तुम्हारी मेहनत का फल भी तुम्हें मिलने वाला है शेड़ ट्रेस बहन कर तुम जो भी बोलोगी तुम्हारे सारी चाय पूरी होँगी और तुम बहुत ही अमीर हो जाओगी और अपनी मा को भी ठीक कर सकोगी आपको बहुत बहुत धनिवाद मैं हमेशा सही ऐसे समय का इंतिजाद कर रही थी और अब मैं भी तिफाली मन पाऊंगी और मेरी मा भी बिल्कुल ठीक हो सकती है अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कहानी कैसी लगी इतने पसंद देगी उसकी मा का फोन जब भी खाली होता तो वो फटा-फट से उसे देखने में लग जाती पर उसकी मा उसे हमेशा ही फोन यूज़ करने से मना करती रहती क्योंकि फिर बहुत ही छोटी थी पर उसे कोई फर्की नहीं पड़ता शुरूती परी फिर तो ने फोन लिया मैंने तुझे कितनी बार मना किया है पर तुझे समझ ही नहीं आता मैं मैं बस अभी देख रही है बस थोड़ा देखने के बाद मैं पढ़ने के लिए जाऊंगी ठीक है पर याद रतना मैं थोड़ी देर के लिए बाहर जा रही हूँ मेरी आने तक सारा काम कर लेना हाँ मा मैं कर लोगी अब जिंता मत कीचिये अब सारा काम करना पड़ेगा क्या मुसीबत है पहले सारा काम कर लेती हूँ उसके बाद फोन देखूंगी श्रूती परी काम करने के लिए चली जाती है पर कुछ देर पाद जब वापिस आती है तो देखती है कि फोन अपनी जगे पर था ही नहीं श्रूती परी सोच में बढ़ जाती है कि या किर फोन कहां जा सकता है खिर फोन गया तो गया कहां, मैंने तुझे ही रखा था, कहीं ऐसा तो नहीं कि माँ वापिस आई हूँ और फोन लेकर गई हूँ हाँ, शर्ट ऐसा ही होगा, मैं बेकार में इटेंशन ले रही हूँ, शाम को उसकी माँ वापिस आती है माँ, आपे तु लेकर गई थी, शी क्या करें, मैं तो तेरे सामने ही गई थी और फोन तेरे पास ही था ओ नो, अगर ऐसा है, तो फोन गया तो गया कहां, अगर माँ को इस बारे में पता चला कि मुझसे फोन घुम हो गया है, तो वो तो मेरे जान ही ने लेंगी क्या करूं क्या करूं हाँ जोटी बोल देती हूं बाद में देखा जाएगा मा वो फोन चार्ज नहीं था ना किसलिए मैंने चार्जिंग पर लगाया है अच्छा ठीक है दूसरे दिन आप भी तक तुमा ने फोन के बारे में कुछ नहीं पूछा है वर परो कितनी दे वो किस पूछ सकती है जा करूं है भगवान मेरी मदब कीजिए कहां जा सकता है फोन तब इसे उसके मां का फोन पढ़ा हुआ दिखाई देता है अरे शी क्या शीफोन जाके से पढ़ा हुआ है कौल आया इसे यह जो प्योग पर अच्छा हुआ फोन मिल गया नहीं तो आज मा मेरे हुए थे जी तु जादूई फोन है हाँ जी फोन जादूई नहीं है बलकि मैं एक जादूई शैतान हूं जो कई दिनों से इस फोन में कैद था अच्छा हुआ तुमने मुझे आजाद कर दिया मैं तुम्हारा ऐसा कभी ने भूलूँगा मैं कुछ समझी नहीं मैंने तु तुम उस फोन में वीडियो गेम खेल ले थी ना तब ही मैं आजाद हो गया था फोज़त तो ठीक है पर मेरी मा का फोन तुम उसके चिंता मत करो शीलो ये एक चादूई फोन है इससे तुम कुछ भी कर सकती हो और अपनी मा के लिए एक नया फोन भी ला सकती हो सच में ये तो बहुत ही अच्छा है आपका बहुत बहुत थन्यवाद शुरूती परी अपने मा के पास चाती है और सारी बाते बताती है उसके मा भी बहुत ही खुश होती है तो फ्रेंड्स अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो फीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्स